हाय नमस्कार मित्रों, मैं आपका दोस्त संजय कुमार आप सभी का Sanjay Chem Tutorials में स्वागत करता हूं। हम लोग देख रहे हैं क्लास इलेवेंथ के चैप्टर Equilibrium को देख रहे हैं। आज उसमें से हम लोग देखने वाले हैं Le Chatelier's principle, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है इस चैप्टर का, और यहां से हर एक साल क्वेश्चन पूछे जाते हैं, हर एक एग्जाम में यहां से क्वेश्चंस आपका रहता है। तो इसको एकदम आसान ढंग से समझने का प्रयास करेंगे, क्या होता है Le Chatelier's principle. ठीक है, Le Chatelier's principle तभी एप्लीकेबल है जब आपके पास जो रिएक्शन होगा वो कैसा होना चाहिए, रिवर्सिबल रिएक्शन होना चाहिए। अगर आपके पास रिवर्सिबल रिएक्शन नहीं है तो ये रिएक्शन पॉसिबल नहीं है, मतलब ये रूल को फॉलो नहीं किया जा सकता है। ठीक है, तो ओनली ये कहां पे एप्लीकेबल है, रिवर्सिबल रिएक्शन में। और रिवर्सिबल रिएक्शन में ये क्या करता है, एस्टेब्लिश करके क्या करता है, Equilibrium को एस्टेब्लिश करके ये रिएक्शंस को फॉरवर्ड करता है। तो समझना आपका क्या कह रहा है कि ये रूल्स क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है कि अगर आपके पास मान लिया जाए कि ये बी इधर है, इसमें Equilibrium एस्टेब्लिश हुआ और क्या बनाया, सी और डी बना दिया। इधर रिएक्टेंट हमने लिया, इधर क्या ले लिए, प्रोडक्ट ले लिए फॉरवर्ड रिएक्शन के लिए। ठीक है, तो ये क्या कहना चाहता है कि अगर आप किसी भी प्रकार से इसके, मान लिया जाए कि रिएक्टेंट वाले साइड में किसी भी प्रकार से आप कुछ भी चेंजेस कर रहे हैं, है ना, तो कुछ भी चेंजेस करेंगे तो ये Equilibrium फिर से शिफ्ट होके उसको सेम स्थिति में लाने का प्रयास करेगा, है ना। कि आप कुछ भी प्रकार का चेंज करेंगे तो वो वही पुरानी स्थिति में उसको लाने का प्रयास करेगा। ठीक है, जैसे आप क्या कर दिए कि ये का जो कंसंट्रेशन है, मान लेते कि इसी का कंसंट्रेशन को आपने क्या कर दिया, ये के कंसंट्रेशन को आपने बढ़ा दिया, कंसंट्रेशन को बढ़ा दिया। ठीक है, अब भी ये Equilibrium था, इसने क्या किया कि ए के कंसंट्रेशन को बढ़ा दिया, इसके Equilibrium को क्या कर दिया कि जो अभी अच्छे ढंग से था उसको क्या कर दिया, हल्का सा चेंज कर दिया, डिस्टर्ब कर दिया Equilibrium को। यहां पे आके इसने क्या कर दिया, डिस्टर्ब कर दिया। किसका कंसंट्रेशन बढ़ाने से, आपका ये का कंसंट्रेशन बढ़ाने से। तो ये क्या करेगा, इसका ये का कंसंट्रेशन को फिर वही स्थिति में लाना है, वही Equilibrium के स्थिति में लाना है। तो ये क्या करेगा, ये के कंसंट्रेशन को बढ़ा, तो ये के कंसंट्रेशन को क्या करेगा, आगे बढ़ा देगा, प्रोडक्ट में फॉर्मेशन कर देगा कि जल्दी जल्दी इसका प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर देते, जितना बढ़ाए ना उस बढ़े हुए को हम लोग कहां पे बढ़ा दे रहे हैं, कन्वर्ट कर दे रहे हैं, प्रोडक्ट में इसको कन्वर्ट कर दे रहे हैं, और जितना Equilibrium था वही स्थिति में इसको रहने देते। ठीक है, समझ में आ रही बातें कि अगर ये को बढ़ा दे रहा है तो ये क्या करेगा, ये को अगर हमने बढ़ाया तो ये क्या करेगा कि जो Equilibrium था वो Equilibrium हम लोग का डिस्टर्ब हो जाएगा, और ये फिर से Equilibrium में आना चाहेगा। तो इस Equilibrium में आने के लिए वो सबसे पहले क्या करेगा कि ये का जो कंसंट्रेशन बढ़ा है उसको वो क्या करेगा, घटाना चाहेगा। तो घटाएगा कैसे, या तो यहां से आप क्या कर सकते हैं कि एक वो मतलब गांव वाला बुद्धि क्या लगा सकते हैं कि इसका हम लोग जो कंसंट्रेशन बढ़ाएं उसको घटा दें। तो कैसे उठा के निकालें, नहीं उठा के थोड़ी निकाल सकते सॉल्यूशन से बाबू। तो इसको क्या कर दो, इसको तुरंत एकदम प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर दो। ये को कहां ले जाएंगे, प्रोडक्ट में ले चलते हैं। तो ये को प्रोडक्ट में ले चलेंगे, सीओडी जो बनना चाहिए वो बन जाएगा। तो इसका क्या हो गया, आप समझ जाएंगे यहां पे क्या हो गया कि ये का जो कंसंट्रेशन था वो फिर मेंटेन हो गया। ठीक है, अगर ये का कंसंट्रेशन नहीं अगर हम बढ़ा रहे हैं, दूसरी बात समझते हैं कि अगर मान लिया जाए कि बी के कंसंट्रेशन को क्या कर दिया हमने, घटा दिया। मान लिया जाए सपोज बी के कंसंट्रेशन को हमने क्या कर दिया, घटा दिया। ठीक है, अब ये बी के कंसंट्रेशन को घटाएगा तो घटाने घट घट घटा दिए हमने घटाया, तो घटाए हुए को फिर से वो कहां करेगा कि उसको फिर से वही स्थिति में लाना चाहेगा। तो लाने के लिए वो क्या करेगा, चलो सी वाले साइड से उल्टा अब शिफ्ट कर देगा कि चलो सी से ही कुछ बी को दे देते हैं, प्रोडक्ट वाले साइड से क्या करते हैं, रिएक्टेंट वाले साइड में दे देते हैं। तो यही चीजों को ये बताता है। तो बातें समझो यहां पे एग्जाम्पल के माध्यम से। मान लेते कि हम लोग N2 लेते हैं, N2 gas ले लिए और इधर पर क्या ले लिए, H2 gas ले लिए। N2 plus H2 ये क्या कर दिया, 2NH3 gas का फॉर्मेशन कर दिया, 2NH3 gas का फॉर्मेशन इसने कर दिया। ठीक है, अब यहां पे क्या करें कि इसका कंसंट्रेशन को बढ़ा रहे हैं, N2 के मोलर कंसंट्रेशन को हमने बढ़ा दिया है ना, कि N के मोलर कंसंट्रेशन को हमने बढ़ा दिया। जब बढ़ाएंगे तो ये क्या होगा कि ये बढ़ा है तो इसको स्थिति में फिर से इसके Equilibrium में हमको लाना है। कहां पे लाना है, Equilibrium में इसको फिर से ले आना। Equilibrium को ये डिस्टर्ब कर दिया बाबू साहब खुद बढ़ के। तो इसको क्या करें कि या तो इसको क्या करना पड़ेगा कि इसको हमको प्रोडक्ट में शिफ्ट करना पड़ेगा, प्रोडक्ट में ले जाना पड़ेगा। कहां ले जाना पड़ेगा कि N2 जो बढ़ा उसको हम लोग क्या कर दे, प्रोडक्ट बना दे, प्रोडक्ट बना दे। तो ये क्या होगा कि Equilibrium कहां पे शिफ्ट हो जाएगा, Equilibrium जो शिफ्ट हो जाएगा कहां की ओर, फॉरवर्ड की ओर हो जा रहा है। कहां पे शिफ्ट हो जाएगा, फॉरवर्ड की ओर। कि जैसे इसको हमने बढ़ाया, N2 को हमने बढ़ाया, रिएक्शन एकदम दन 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 एकदम बढ़ने लगा कि ज्यादा से ज्यादा इसको बनाने लगा। किसको बनाने लगा, NH3 को बढ़ाने लगा। जैसे हम लोग क्या करते हैं, कुछ भी चीज हो, जैसे मान लिया जाए सपोज आप देख लीजिए कि अपने घर में आपने जनरेटर को स्टार्ट कर दिया है, ठीक है। अब आपका क्या था कि वोल्टेज हल्का कम जैसा टाइप में लग रहा था, जनरेटर छोड़ दो, गोली मारो, नहीं तो आप स्टेपलर वाला ही लाइन है अभी, तो उसी को ले लेते हैं कि अगर आपका बल्ब क्या है कम जल रहा है, तो हमने क्या कर दिया कि वहां पे उसी को क्या कर दिया कि स्टार्टिंग मटेरियल जो है उसको क्या कर दिया, हाई कर दो फटाफट, स्टेपलर को एकदम तेज करो, मतलब क्या करो, वोल्टेज को तेज करो, तो वो क्या करेगा, उसका प्रोडक्शन भी तो खूब ज्यादा होगा। तो यहां पे हमने क्या कर दिया कि इसके इसके N2 के कंसंट्रेशन को बढ़ाया तो इसका प्रोडक्शन भी क्या करेगा, खूब ज्यादा बना देने लगेगा, क्योंकि तो ये Equilibrium कहां शिफ्ट हो जाएगा, फॉरवर्ड की ओर शिफ्ट हो जाएगा। अगर हमने N2 को ना बढ़ा के H2 को बढ़ाया, किसके कंसंट्रेशन को बढ़ाया, H2 के कंसंट्रेशन को बढ़ाया, फिर तो वही बात हुआ कि ये जितना बढ़ेगा उतना जल्दी जल्दी ये रिएक्शन में बढ़ेगा, रिएक्शन उतना जल्दी जल्दी होगा, मतलब आपका क्या हो जाएगा कुल मिला के यहां पे फिर से ये प्रोडक्शन, इसका प्रोडक्शन बहुत ही तेजी से होने लगेगा। तो बातें समझ में आ रहा है। तो यहां पे ऐसा होगा, अगर सपोज उल्टा कर रहे हैं, अब ये फॉरवर्ड में समझ गए, अब बैकवर्ड में समझो कि मान लिया जाए कि H2 के कंसंट्रेशन को हमने घटा दिया, H2 के कंसंट्रेशन को हमने क्या कर दिया, घटा दिया। अब क्या करेगा, अब क्या करेगा कि ये वाला जो NH3 हम लोग लेके चले थे ना, NH3 जो बन रहा था वो क्या करेगा, शिफ्ट हो जाएगा किधर, बैकवर्ड की ओर शिफ्ट होने लगेगा। कहां शिफ्ट होने लगेगा, बैकवर्ड की ओर, कि इसका जो कंसंट्रेशन है वो Equilibrium तो मेंटेन करना है, क्या करना है, Equilibrium को मेंटेन करना है। तो Equilibrium मेंटेन करने के लिए ये क्या करेगा, जो भी डिस्टर्बेंस वाला आया था उसको क्या करेगा, फिर से बढ़ा देगा। ये घट गया, घटा दिए थे ना, लेकिन ये क्या करेगा, अपने आप रिएक्शंस के माध्यम से इसको बढ़ा दिया जाएगा, जितना नीड है उतना कर दिया जाएगा। सिंपल सा बात याद रखना है कि अगर कोई रिवर्सिबल रिएक्शन है, रिवर्सिबल रिएक्शन है तो रिवर्सिबल रिएक्शन में अगर हम लोग उसके Equilibrium को डिस्टर्ब कर रहे हैं, ठीक है, उसके Equilibrium को क्या कर रहे हैं, डिस्टर्ब कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, डिस्टर्ब अगर करेंगे तो ये क्या करेगा कि वह अपने वापस वाले स्थिति में फिर से आने चाहेगा। तो इसी को हम लोग क्या कहते हैं, ली चैटलियर्स प्रिंसिपल के नाम से जानते हैं। सिंपल सा बातें याद रखना है, हिंदी में याद रखना कि आप Equilibrium पे कुछ भी चेंज करेंगे, देखो हिंदी में लिख दे रहे हैं, आप Equilibrium में, Equilibrium में ये Equilibrium लिखे शॉर्ट फॉर्म में, Equilibrium पे कुछ भी, पे कुछ भी चेंज करोगे, चेंज करोगे, मतलब मान लिया जाए कि प्रेशर चेंज करें, टेम्परेचर चेंज करें, मोलर कंसंट्रेशन चेंज करेंगे, कुछ भी चेंज करोगे तो वह, तो वह वापस अपने स्थिति में, अपने स्थिति में आएगी, अपने स्थिति में आएगी। उसके लिए जो करना होगा, बैकवर्ड शिफ्ट होना होगा या फॉरवर्ड होना होगा, जो भी करना होगा वो करने के लिए तैयार है। इसी लॉ को हम लोग क्या कहते हैं, ली चैटलियर्स प्रिंसिपल के नाम से हम लोग जानते हैं। बातें समझ में आ गया कि आप जो स्टार्टिंग मटेरियल है या फॉरवर्ड वाले मटेरियल है, राइट साइड वाले मटेरियल है, दोनों में से किसी भी चीजों में आप बदलाव कर रहे हैं, किसी भी चीजों में आप अगर बदलाव करना चाह रहे हैं, किसके माध्यम से, आप प्रेशर के माध्यम से बदलाव करना चाहेंगे, प्रेशर में चेंज कर दीजिए तो प्रेशर से कुछ बदलाव होगा, टेम्परेचर में चेंज कर दीजिए, टेम्परेचर में भी बदलाव होगा, टेम्परेचर के माध्यम से भी कुछ बदलाव होगा।
ठीक है, या तो आप क्या कर दीजिए, कॉन्सेंट्रेशन में कुछ बदलाव कर दीजिए। तो ये तीनों में से कोई भी प्रोसेस के माध्यम से इस रिएक्शंस में आप उसके Equilibrium को डिस्टर्ब करेंगे। Equilibrium का मतलब समझ लो ना कि सिंपल सा आप जिस स्थिति में हैं, है ना, तो आप उस स्थिति से आपको क्या कर रहा है, कोई डिस्टर्ब कर रहा है, बार बार डिस्टर्ब कर रहा है, तो आप क्या करना चाहेंगे कि ओ फोन, जैसे कहते हैं ना कि हम लोग पढ़ने बैठे हैं तो पढ़ने बैठे तो उधर से बार बार फोन आ जा रहा है, फोन आ जा रहा है, फोन आ जा रहा है। मेरा जो Equilibrium था, पढ़ने का जो स्टेबिलिटी था, Equilibrium था, उसको कोई डिस्टर्ब कर रहा है। हम लोग गुस्सा होके क्या कर देते हैं कि जो फोन है, फोन एक स्विच ऑफ कर दिए, तो क्या हुआ कि जो डिस्टर्ब कर रहा है उसी को खत्म करके हम लोग फिर से क्या आगे Equilibrium में आ जाएंगे। Equilibrium में ले आता है, that is known as Le Chatelier's principle के नाम से जाना जाता है। एक सुंदर सा एग्जाम्पल समझोगे, बहुत ही बेहतरीन तरीके से एकदम समझेंगे। एक एग्जाम्पल और समझ लें तो ये बातें क्लियर हो जाएगा। जैसे मान लिया जाए कि ये गोला है, ठीक है, और यहां पे इसका Equilibrium का स्थिति है, यहां पे इसका Equilibrium का स्थिति है। मान लिया जाए कि ये गोले को इधर लाके छोड़ रहे हैं, यहां पे, यहां पे लेके छोड़ रहे हैं, तो ये फिर तो वापस इधर आ जाएगा ना, क्योंकि इसका Equilibrium का स्थिति यहीं पे, गोला में नहीं देखते हैं कि ऊपर चढ़े फिर तो वो नीचे ही आ जाएंगे, ठीक है, तो ये इधर फिर से वापस आ जाएगा। इधर अगर ले जाके धकेल दिए तो इधर से फिर कहां आ जाएगा, वो अपने स्थिति में आ जाएगा। इसके लिए जो करना पड़ेगा वो करने के लिए तैयार है, that is known as क्या कहलाता है, ली चैटलियर्स प्रिंसिपल के नाम से जाना जाता है। अब इसका एक एक बातों को समझेंगे एकदम अच्छे ढंग से, हमने समझ लिया ये चीजें। चलो क्या कहता है कि when reversible chemical reaction is in equilibrium, chemical reaction जो होना चाहिए वो कहां हुआ है, Equilibrium में। Equilibrium में अब, अब Equilibrium को डिस्टर्ब करने के लिए आ रहे हैं। And one of the factors stabilizing the equilibrium, लेकिन इनमें से क्या है, कुछ फैक्टर्स हैं जो ये स्टेबलाइज कर रहा है, उसको डिस्टर्ब कर रहा है, उसको क्या कर रहा है, बदलाव करने का प्रयास कर रहा है, मतलब डिस्टर्बेंस, उसको चेंजेस करने का प्रयास कर रहा है। जैसे सच एज क्या कर रहा है कि कंसंट्रेशन है, प्रेशर है, टेम्परेचर है, ईटीसी, और भी चीजें हो सकता है, लेकिन हम लोग मुख्य रूप से तीनों को लेते हैं। अगर ये तीनों चीजों को हम लोग क्या कर रहे हैं, तीनों चीजों में से कोई चीजों को हम लोग चेंज करेंगे, ठीक है, तीनों चीजों में से कोई भी चीजों को चेंज करेंगे तो क्या करेगा, Equilibrium जो है वो शिफ्ट कर जाएगा, Equilibrium उधर चला जाएगा, उधर चला जाएगा in that direction which have a tendency to cancel out the effect of change, ठीक है, तो यह उसी स्थिति में चला जाएगा, उसी साइड शिफ्ट हो जाएगा जिधर उस Equilibrium को डिस्टर्ब करने वाली चीजों को खत्म किया जा सके, ठीक है। तो ये चीजें हो गया आपका रिवर्सिबल रिएक्शन का क्या है, रिवर्सिबल रिएक्शंस का ली चैटलियर्स प्रिंसिपल आपका हो गया, इसको लिख लेंगे, ठीक है। जैसे एक और एग्जांपल एकदम सुंदर सा कर लो, मान लिया जाए कि आप रोड में चले निकलते डेली डेली, आपको कोई बच्चे हैं, कोई बदमाश लोग हैं जो डेली डेली आपको डिस्टर्ब कर रहे हैं, ठीक है, आपको डिस्टर्ब कर रहा है, तो आपकी जो Equilibrium है वो क्या हो जा रही है, Equilibrium डिस्टर्ब हो जा रही, ठीक है, जो स्टेबिलिटी था Equilibrium का वो डिस्टर्ब हो गया। आप क्या कीजिएगा कि उससे स्ट्रांग जो भी है, उस जो बदमाश वाले बच्चे हैं उसको खत्म करने के लिए कुछ ऐसे उपाय आप निकाल लीजिएगा ताकि आप बार-बार Equilibrium में रह जाए। तो उसी चीजों को हम लोग क्या कर रहे हैं, Equilibrium में ली चैटलियर्स प्रिंसिपल के नाम से जान रहे हैं। तो कुछ फैक्टर्स है उसको हम लोग देखने का प्रयास कर रहे हैं। जैसे क्या है, effect of change in concentration. Concentration का मतलब नंबर ऑफ मोल्स को हम लोग चेंज करके देख रहे हैं। ये नंबर क्या कर रहे हैं कि कंसंट्रेशन को हम लोग बढ़ा घटा के देखते हैं तो क्या होगा, ठीक है। तो कुल मिला के ये जो ली चैटलियर्स प्रिंसिपल है ना बाबू, ये क्या करना चाहता है कि हम लोग जो भी चीजें ना, प्रोडक्शन हम लोग को हाई चाहिए, प्रोडक्शन एकदम खूब ज्यादा चाहिए। जैसे हमने क्या कर दिया कि यहां पे N2 का कंसंट्रेशन बढ़ा दिया, H2 का कंसंट्रेशन बढ़ा दिया, तो यहां पे क्या होगा कि इसको Equilibrium में फिर लाने के लिए ये क्या करेगा, बहुत ज्यादा बहुत ज्यादा क्या करेगा, NH3 बनाने लगेगा। कि हमको यहां पे जो ज्यादा था, यहां पे मान लिया जाए Equilibrium मेरा 10 में है, 10 मोल में है, 10 मोल में है, और ये हमने कर दिया 20 मोल, तो ये जो 10 मोल जो इंक्रीज कर गया, ये 10 मोल को क्या करेगा, बाहर थोड़ी फेंक देगा, बाहर नहीं करेगा। ये 10 मोल को कहां पे कन्वर्ट करना चाहेगा कि फटाफट फटाफट हमको प्रोडक्ट में करते चलते, ठीक है। इसको हमने, इसके हमने कंसंट्रेशन को बढ़ाया, इसके कंसंट्रेशन को बढ़ा दिया, इसके मोलर कंसंट्रेशन को हमने बढ़ा दिया, बढ़ा दिया, तो ये क्या करेगा, रिएक्शन को एकदम फॉरवर्ड शिफ्ट करने लगेगा, जल्दी जल्दी शिफ्ट करेगा। ये रिएक्शन कहां शिफ्ट हो जाएगा, Equilibrium कहां शिफ्ट हो जाएगा, फॉरवर्ड में शिफ्ट हो जाएगा, और बहुत जल्दी जल्दी क्या हो जाएगा, आपका प्रोडक्शन NH3 एकदम खूब ज्यादा। तो पता है आपको फैक्ट्री में क्या करता है, स्पेशल इसका फैक्ट्री में यूज करता है। ली चैटलियर्स प्रिंसिपल जो है वो प्रोडक्शन के लिए यूज किया जाता है। N2 का कंसंट्रेशन बढ़ा रहा है, बढ़ा रहा है, बढ़ा रहा है, आपका NH3 एकदम खूब बनते जा रहा है, बनते जा रहा है, बनते जा रहा है, ऐसे कर रहा है, ठीक है। H2 का कंसंट्रेशन बढ़ा रहा है, NH3 का कंसंट्रेशन एकदम खूब बढ़ रहा है, तो मतलब एक बढ़ा रहे, इसको बढ़ा रहे, ये खुद भी क्या हो रहा है, खूब ज्यादा बनते जा रहा है। क्यों? क्योंकि इसको Equilibrium का मेंटेन कर रहा है, इसको क्या करना है कि इसको कम करके रखना है जितना पे ये Equilibrium में आ जाए, ठीक है। लेकिन ये भी बातें होता है, जब इसके कंसंट्रेशन को घटा देते ना तो Equilibrium शिफ्ट कहां हो जाता है, बैकवर्ड में शिफ्ट होने लगता है कि क्या हो गया उस गरीब को जो हमको बना रहा था उसमें क्या कमी हो गया, जो कमी हो गया उसको देने का प्रयास करने लगता है। मतलब Equilibrium कहां शिफ्ट होने लगता है, बैकवर्ड में शिफ्ट होने लगता है। तो यही बातें यहां पे हो रहा है, कंसंट्रेशन के बढ़ाने से, नंबर ऑफ मोल्स के बढ़ाने से ये चीजें होगी। तो देखो इसका एक एक करके ये एग्जांपल लिख लेना और इसके बारे में लिख देते हैं कि if we increase, अगर हम लोग इंक्रीज कर रहे हैं, किसको इंक्रीज कर रहे हैं, if we increase the concentration of reactant, reactant के कंसंट्रेशन को बढ़ा रहे हैं तो Equilibrium शिफ्ट कहां पे हो जाएगा, फॉरवर्ड की ओर। फॉरवर्ड की ओर क्यों, क्योंकि यहां पे क्या करेंगे कि ये जितना बढ़ रहा है उतना जल्दी जल्दी क्या करेगा, ये अपना कम करना चाहेगा Equilibrium में लाने के लिए, तो किधर कन्वर्ट कर देगा, प्रोडक्ट में एकदम तुरंत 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 कन्वर्ट करने लगेगा। तो ये क्या करेगा कि फॉरवर्ड की ओर शिफ्ट हो गया, Equilibrium किधर शिफ्ट हो गया, फॉरवर्ड की ओर शिफ्ट हो गया, ठीक है। लेकिन यहां पे देखो दूसरी बात है कि ऑन डिक्रीजिंग the concentration, लेकिन कंसंट्रेशन को अगर हमने घटा दिया, किसके, रिएक्टेंट के कंसंट्रेशन, लेफ्ट वाले साइड का कंसंट्रेशन, इधर वाले साइड का हमने कंसंट्रेशन को क्या कर दिया, घटा दिया, तो अब ये क्या करेगा, बैकवर्ड में शिफ्ट होने लगेगा। जो भी इसका कम हुआ है उसको दे के ये क्या करेगा, फिर से Equilibrium मेंटेन करने के लिए तैयार रहेगा, ठीक है। तो यहां से क्वेश्चन यही सब रहता है डायरेक्टली कि अगर ली चैटलियर्स प्रिंसिपल के अनुसार अगर हम लोग क्या करते हैं कि डायरेक्टली पूछ देगा कि कंसंट्रेशन को बढ़ाते हैं तो आपका क्या होगा कि Equilibrium किधर शिफ्ट होगा, फॉरवर्ड की बैकवर्ड। तो रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन अगर इंक्रीज कर रहे तो वो फॉरवर्ड शिफ्ट होगा, अगर रिएक्टेंट का कंसंट्रेशन घटा रहे तो वो कहां शिफ्ट हो जाएगा, बैकवर्ड में शिफ्ट हो जाएगा। बस यही तो बात है बाबू, इतने बात को याद रखना है कि डिक्रीज अगर कर दे रहे कंसंट्रेशन तो Equilibrium किधर शिफ्ट हो जाएगा, बैकवर्ड डायरेक्शन की ओर हो जाएगा, ठीक है। तो ये याद रखना है कि जिधर अधिक तो ये शिफ्ट होगा, अगर स्टार्टिंग में अधिक ले रहे हैं, खूब बढ़ाते चल रहे हैं, तो ये किधर शिफ्ट होते जाएगा, फॉरवर्ड की ओर शिफ्ट होता जाएगा, ठीक है। लेकिन स्टार्टिंग मटेरियल जो है आपका रिएक्टेंट मटेरियल जो है वो घटा दिए तो वो क्या करेगा, फॉरवर्ड ना शिफ्ट होके कहां शिफ्ट हो जाएगा, बैकवर्ड की ओर शिफ्ट होता जाएगा। फॉरवर्ड में तभी शिफ्ट होगा जब इसका कंसंट्रेशन को बढ़ाते हैं, बैकवर्ड में तभी शिफ्ट होगा जब इसका रिएक्टेंट के कंसंट्रेशन को क्या कर रहे हैं, घटा रहे हैं, ठीक है। ये हो गया आपका कंसंट्रेशन या नंबर ऑफ मोल्स के अनुसार। नेक्स्ट वन समझते हैं कि effect of change in pressure, pressure के चेंज करने से इसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, प्रेशर को अगर घटा बढ़ा दे रहे हैं तो इसके ऊपर क्या प्रभाव पड़ता है, तो ये चीजों को समझने का प्रयास करते हैं हम लोग, ठीक है। तो देखिए यहां पे बातें क्या है कि अगर हम लोग प्रेशर को बढ़ा रहे हैं, देखिए ध्यान दीजिए इसका रूल्स क्या है प्रेशर का, कि if we increase the pressure of your reversible chemical reaction, reversible chemical reactions के क्या कर रहे हैं कि हम लोग क्या करना चाह रहे हैं कि यहां पे रिवर्सिबल केमिकल रिएक्शंस के प्रेशर को बढ़ा रहे हैं। अगर प्रेशर, लेकिन वो ऑलरेडी कहां पे था, एट Equilibrium में था, वो ऑलरेडी Equilibrium में था, ठीक है। जो भी रिएक्शन रहेगा वो ऑलरेडी Equilibrium में रहेगा, अब लेकिन उसके प्रेशर को हम अब बढ़ा रहे हैं, तो Equilibrium किधर शिफ्ट होना चाहेगा? Equilibrium shift will shift in that direction, equilibrium उधर जाके शिफ्ट होगा which has lesser number of moles of gaseous species, उधर जाके शिफ्ट होगा जिधर गैसियस मॉलिक्यूल्स जो है, number of moles of gaseous molecules जो है कम होगा, उधरे जाके शिफ्ट हो जाएगा। ऐसा नहीं कहता है कि ये फॉरवर्ड की ओर हो जाएगा, आगे की ओर हो जाएगा या पीछे की ओर, तो उधर जाएगा। ये क्या होगा, जिधर आपका गैसियस मॉलिक्यूल्स क्या होगा, कम होगा, उधर ही ये चला जाएगा। ये रूल कहता है किसका, ली चैटलियर्स के अनुसार प्रेशर डिपेंडेंट पे। ठीक है, चलो एक एग्जांपल ले लिए। यहाँ पे देखो हम लोग यहाँ पे ले रहे हैं, हल्का सा ध्यान दीजिए कि यहाँ पे N2 plus H2 ले लिए। ठीक है, अब इसके प्रेशर को हम लोग क्या कर रहे हैं, प्रेशर को हम लोग इंक्रीज कर रहे हैं। N2 के प्रेशर को हम लोग इंक्रीज कर रहे हैं, तो प्रेशर को इंक्रीज करेंगे तो Equilibrium किधर शिफ्ट होगा? तो देखो यहाँ सबसे पहले ध्यान देने वाली बात है कि किधर number of moles of gaseous species है। देखो इधर एक और तीन कितना है टोटल, चार, चार मोल्स है गैसियस स्पीसीज का। देखो गैस गैस कितना है, चार मोल गैसियस, लेकिन इधर देखो तो कितना मोल, दुए मोल गैसियस है। कितना मोल यहाँ पे गैसियस है, दो ही है। ठीक है, तो यहाँ पे जैसे आपने प्रेशर को बढ़ाया तो ये शिफ्ट उधर होगा जिधर गैसियस स्पीसीज का मोल कहाँ है, कम है। तो देखो इधर क्या है, दुए है, दो ही है प्रोडक्ट साइड, इधर क्या है, चार है। तो एक इधर शिफ्ट करना चाहेगा तो फॉरवर्ड की ओर शिफ्ट हो जाएगा, ये किधर शिफ्ट होगा, फॉरवर्ड की ओर, मतलब आगे की ओर ये शिफ्ट हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे बातें प्रेशर पे बातें याद रखना है। क्या बातें याद रखना है कि उधर Equilibrium शिफ्ट होगा। Equilibrium किधर शिफ्ट होगा, जिधर आपका गैसियस मॉलिक्यूल्स जो है वो क्या है, number of moles of gaseous molecules कम होगा, उधर ये जाके शिफ्ट होगा अगर हमने प्रेशर को बढ़ाया तब। ठीक है, तो देखिए इसको हमने लिख दिया equilibrium will shift in, in the, in that direction, the लिखा गया यहाँ पे, in that direction, in the, अच्छा इन दा ही लिख देते हैं, लैंग्वेज सही रहेगा। इन the forward direction, कहां पे शिफ्ट हो जा रहा है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में, कब, with increase in pressure. Pressure को बढ़ा रहे तो Equilibrium किधर बढ़ जा रहा है, फॉरवर्ड की ओर बढ़े जा रहा है। क्यों, क्योंकि आपके साइड प्रोडक्ट वाले side number of moles of gaseous species कम था, ऐसा बात करके इन्होंने शिफ्ट करा दिया। लेकिन यहां पे ऐसे ले लेते हैं, अगर यहां पे देखो इधर number of moles of gaseous कितना, एक है, इधर देखो एक और एक कितना है, दो गो है, एक और एक दो, लेफ्ट साइड में एक और राइट साइड में दो। अब देखिए यहाँ पे अगर हम लोग प्रेशर को क्या करेंगे, बढ़ा रहे हैं, प्रेशर को हम लोग फिर से बढ़ा रहे हैं, तो Equilibrium किधर शिफ्ट होना चाहेगा, क्या फॉरवर्ड शिफ्ट होगा कि बैकवर्ड शिफ्ट होगा? क्योंकि फॉरवर्ड वाले साइड में दो गो है और बैकवर्ड वाले साइड में कितना, एक ही है, तो ये कहां शिफ्ट होगा, उल्टा, जिधर कम है, मतलब क्या करेगा कि ये उधरे चल जाएगा जिधर गैसियस मॉलिक्यूल्स आपका कम है, तो मतलब ये किधर शिफ्ट होगा, बैकवर्ड शिफ्ट हो जाएगा। रीजन क्या है कि आपके गैसियस मॉलिक्यूल्स जो है बैकवर्ड वाले साइड में, लेफ्ट वाले साइड में कम है, उधर ही ये शिफ्ट हो जाता है जिधर आपका गैसियस मॉलिक्यूल्स कम होता है उधर, ठीक है। तो देखिए वही बातों को लिखे, the equilibrium will shift in the backward direction with increase in pressure. क्यों? इंक्रीज, अगर प्रेशर को इंक्रीज करे तो वो किधर शिफ्ट हो जा रहा है, बैकवर्ड की ओर। तो ये एग्जांपल पे पूरा पूरी डिपेंड कर रहा है। क्यों? क्योंकि इधर जो हमने लेफ्ट साइड देखा उधर नंबर ऑफ जो गैसियस स्पीसीज है वो कम है, एक ही है। इधर देखो एक और एक, दो स्टोइकियोमेट्रिक जितना है उतना तो दो है, तो इसलिए आपका क्या हो गया, लेफ्ट साइड में शिफ्ट हो गया। अब यहां पे ध्यान दीजिएगा इसका, इसके लिए इसमें गैसियस स्पीसीज देखो तो कितना है, देखो एक और एक कितना, एक और एक कितना है, दो अस-, दो मोल्स है। इसका भी देखो दो मोल्स। अब बताओ ये किधर शिफ्ट होगा, लेफ्ट शिफ्ट होगा कि राइट शिफ्ट होगा, मतलब बैकवर्ड होगा कि फॉरवर्ड। जब दोनों अगर आपके पास बराबर है, आप प्रेशर में बदलाव कर रहे हैं, प्रेशर को बढ़ा रहे हैं घटा रहे हैं, कुछ फर्क नहीं पड़ेगा, होता है ना, कुछ भी फर्क नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये क्या कहता है कि अगर जिधर गैसियस स्पीसीज कम होगा तो प्रेशर का प्रभाव पड़ेगा, अगर गैसियस स्पीसीज कम नहीं है ना तो प्रेशर का कोई प्रभाव नहीं पड़ता है। आपने खूब बेज्यादा प्रेशर को बढ़ाए जा रहे हैं, बढ़ाए जा रहे हैं, लेकिन ये क्या करेगा, कभी कुछ नहीं कर पाता है। क्यों? क्योंकि दोनों तरफ आपका क्या है, गैसियस स्पीसीज क्या है, सेम नंबर ऑफ मोल्स में है, ठीक है। तो यहां पे क्या होगा, there will no equilibrium shift, कहीं भी Equilibrium शिफ्ट नहीं होगा, ना फॉरवर्ड में ना ही बैकवर्ड में। क्यों? रीजन क्या है, तो यहां पे क्या है कि any direction because same number of moles of gaseous species are present on the both side, क्योंकि दोनों साइड आपका क्या है, गैसियस स्पीसीज सेम है। तो बात याद रहेगा। चलो गुड, नेक्स्ट वन और लास्ट वन चलेंगे हम लोग, क्या, effect of change in pressure. अच्छा, प्रेशर तो हमने कर लिया था ना, अब क्या करेंगे, effect of change in temperature. देखो यहाँ पे प्रेशर हमने फिर से मार दिया, यहाँ पे टॉपिक क्या लगाना, effect of change in temperature, ठीक है। टेम्परेचर को बढ़ा घटा के देखते हैं क्या प्रभाव पड़ेगा, effect of change in temperature, ठीक है। इसका भी कुछ बातें कहता है, जैसे हमने प्रेशर के बारे में देखा था, नंबर ऑफ मोल्स के बारे में देखा था, इसी प्रकार टेम्परेचर में भी क्या कहता है कि अगर if we increase in the temperature of reversible chemical reaction at equilibrium, कि अगर कोई रिवर्सिबल केमिकल रिएक्शन है जो कि Equilibrium में ऑलरेडी है, तो उसमें अगर हम लोग टेम्परेचर को बढ़ा रहे हैं, टेम्परेचर को क्या कर रहे हैं, इंक्रीज कर रहे हैं, टेम्परेचर को इंक्रीज कर रहे हैं, तो equilibrium will shift in that direction, तो Equilibrium इधर जाके शिफ्ट हो जाएगा।
Which have a tendency to absorb the heat. क्या कर रहा है कि उधर जाके क्या करेगा, Equilibrium शिफ्ट होगा जिधर वो एब्जॉर्ब कर सकता है। एब्जॉर्ब करने का मतलब कि उसके टेम्परेचर को जो घटा सकता है उधर ये जाके शिफ्ट हो जाएगा। Equilibrium किधर शिफ्ट होगा, जिधर इसका टेम्परेचर वो क्या कर सकता है, कम कर सकता है, उधर ये जाके शिफ्ट हो जाएगा। ठीक है, जैसे आप ले लेते एक इंडोथर्मिक रिएक्शन, पहला नंबर ले लिए इंडोथर्मिक रिएक्शन। इंडोथर्मिक रिएक्शन का मतलब क्या होता है कि आपने क्या कर लिए कि आपने रिएक्शंस को फॉरवर्ड करने के लिए, रिएक्शन को बढ़ाने के लिए हीट अंदर से दे रहे, हीट को दे रहे तभी वो रिएक्शन फॉरवर्ड हो रहा है। तो जैसे हमने एग्जांपल ले लिया N2 plus O two, क्या बन गया आपका 2NO बन गया, लेकिन इसको हीट कितना देना पड़ा, 180.5 किलो जूल पर मोल दे दिए। तो इसको क्या कहे कि हीट को एब्जॉर्ब कर लिया, इसने हीट को लिया तब रिएक्शन हुआ। तो इसका मतलब क्या होगा कि हीट को एब्जॉर्ब कर रहा है, that means ये रिएक्शन किधर शिफ्ट करवा रहा है, आगे की ओर बढ़ा रहा है। That means ये रिएक्शन कहां हो जाएगा, फॉरवर्ड डायरेक्शन की ओर इसका Equilibrium शिफ्ट हो जाएगा, क्योंकि इसने क्या किया कि हीट को लिया, हीट को एब्जॉर्ब किया, तब ये क्या किया कि रिएक्शन आगे बढ़ा। तो that means आप यहां पे बिल्कुल कह सकते हैं कि ये Equilibrium किधर शिफ्ट हो जा रहा है, फॉरवर्ड डायरेक्शन की ओर। तो हमेशा याद रखना इंडोथर्मिक रिएक्शन होता है तो उसमें Equilibrium जो शिफ्ट होता है वो फॉरवर्ड डायरेक्शन की ओर एकदम शिफ्ट होगा। ठीक है, लेकिन एक्सोथर्मिक रिएक्शन में क्या होगा, एक्सोथर्मिक रिएक्शन का मतलब होता है कि आपका तो रिएक्शन करवा रहे तो प्रोडक्ट तो बन रहा है, लेकिन प्रोडक्ट के बनने के साथ साथ आपका एनर्जी उत्पन्न हो रहा है। आप एनर्जी नहीं दे रहे हैं, आप उसको हीट नहीं दे रहे हैं, एनर्जी उसका उत्पन्न होने लगता है, बर्बादी बाहर निकलने लगता है, तो उसी को हम लोग एक्सोथर्मिक ऊष्माक्षेपी अभिक्रिया वाले कहते हैं। तो देखो N2 को ले लिए, H2 के साथ लिए तो बन क्या जा रहा है, NH3 बन जा रहा है। N2 plus H2 क्या बन जा रहा है, 2NH3 बन जा रहा है। लेकिन ये कैसे होगा कि ये NH3 के बनने के साथ साथ इतना एनर्जी को भी क्या कर रहा है, रिलीज कर दे रहा है, इतना एनर्जी को ये क्या कर रहा है कि निकाल रहा है। तो that means आप क्या कर सकते हैं कि ये जितना एनर्जी निकालेगा, मतलब क्या कर रहा है कि ये टेम्परेचर के बढ़ाने के साथ साथ टेम्परेचर तो हमने बढ़ाया था, लेकिन ये क्या किया, टेम्परेचर को बढ़ा रहे थे, ये एनर्जी को बर्बाद कर दे रहा है। तो that means यहां पे क्या हो जाएगा कि Equilibrium शिफ्ट हो जाएगा, किधर, बैकवर्ड की ओर ही Equilibrium शिफ्ट हो जाएगा। किधर शिफ्ट हो जाएगा, बैकवर्ड डायरेक्शन की ओर ये Equilibrium शिफ्ट हो जाएगा। ठीक है, बातें क्लियर हुआ कुल। तो यहां पे आज की क्लासेस यहीं पे समाप्त रखते हैं और आगे फिर नई वीडियो के साथ मिलते हैं। तब तक के लिए बाय, गुड नाइट सभी को, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत।